प्रेस्थ कुछ दूट प्रेस्ट कर दिया है तो जड़ा आवाज की बिना तुने इन सबको डिर कैसे कर दिया बताता हूं झाल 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 जाल झाल करको प सक МУЗЫКА सजस्ट भूप्श जादर भी हाँ किधर जाना है तांडूर जाना है तांडूर क्यों जाना है वहां मेरा बाप रहता है यह बात है आके जगह नहीं पिछे जाकर बैठ जो जाकर बैठो कि चलो चलो निकलो चलो है है हमें जो इंफॉर्मेशन मिली है उसके इसाब से वह इसी एरिया में कहीं पर है बोब बात कर रहा हूं नहीं तुम बीच में क्यों बोल रहा है ज़रा चुप बैठेगा है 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 ज़र सर हमारी कार मिल गई क्या सर बताईए तेखो मुझे जो इन फॉरमेशन मिली है उसके इसाब से हमारी कार यहीं कहीं पर है हमारी कहार मतलब आपके भी चुरी होगे पेपर में शपोगे ती और वह बिना पासवर्ड के वाइफाई जैसी है देखो तुम अपना मुझे मत दो हमारी कार यहीं है सर्थ मैंने देखा उधर सारी कार्स वहीं पर हैं वहां पर है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो हमारी कार भी पर ही चलिए हम जिस आसानी से कॉलिंग बेल बजाते हैं वो उसी आसानी से पकड़ नहीं होगा जो इसना से यहाँ फ़ल्ड वहां थियुक आसे लिए वे यहाँ जब वहां मेरी कार आता है श्काल भी तरष मेरी किरिक क्रिकर कि अलुक्र मेरी को यहीं हों किया थे शॉन रही इस अब्दरक किया कार शुक्त पंगा यहाँ कि अपनिंग मास था ना कौन है रे तू बप्पी तूने ही हमारी गाड़ी चोरी की चोरी नहीं रहे रिकवरी किया तू कौन है गाड़ी रिकवरी करने वाला मारूंगा तो बिना कवरेज एरिया में जाएगा तू बप्पी रिकवरी बप्पी फ्रॉम HDFC एलेक्ट्रिक बिल केबल बिल टाइम पर भर देते हो ऐसा क्यों वो कट करेंगे हमने कट करेंगे इसलिए इसलिए लेकर आया हूँ इज़त से अपनी अपनी एमाय भरतो और कार लिए जाओ और नहीं भरा तो इन चार्स को ओन-लाइन में डाल कर बेच दूँगा और मैं हासलों नहीं बता हूँ तो कार लों क्यों भरूंगा तो तुझे इतनी कार की कैसरो थै तेरे लिए कार चार और और तेरी गल्फरंड के लिए बहूत अच्छा इस्तेमाल करता है मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी सिंदगी में दूसरी औरत है अपनी हालत तो देख लेते दूसरी औरत रखने से पहले ये माई भरने के लिए फोन किया तु तु बैंकॉक में ऐसा कहा गया था लेकिन तेरी कार तो पड़ोस में घूम रही थी इसलिए लेक्या आया हूँ बैंकॉक वैसे गया क्यों था मेरे बैक्ग्राउंड के बारे में तु नहीं जानता है एमेले से लेकर एमपी तक सब जानते हैं मुझे फोर्ट यह करतो यह को आपकर नहीं का यह उल्व कर भागे नहीं क्या यार मैं लोकल खाना इंचार्ज ूंड़ा जाएंगा दो दिनों में देता हूं मैं भी लोकल हूं दो दिनों के बाद सब्सक्राइब कर दो तुमने आरे किसी के साथ कनेक्ट हो गया खुजा कर जूण इतने दुनों से कहा थी अपना नंबर बता दिया क्या नेया नंबर लिखागो पता है क्या कर रही है मैं सुमें से तुझे ढूल रहा हूं तु इसके साथ कनेक्ट हो गई क्या तेरी खबर लेता हूं तो घर चल विर साथ फोन किया ना तो तेरी ठांगे तोड़ दूगा अरे भाई इसके हालत देख अरे यार एपी और तिलांगना जैसे अलग हुआ है वैसे इसके बॉड़ी का पार्ट भी अलग हो गया अपना मुझ तरफ के गुमारा है शर्म आ रही है क्या शर्म की बात नहीं है इसकी ताइम पूरा हो गया लगता है कल नहीं तो पर तो इस नहीं प्रेंशिप के बात करिया तो ऐसा लग रहा जैसे नित्यानन स्वामी प्रवचन दे रहा है तुमने और तुम्हारी माने इससे मिलने के लिए मना किया है इसलिए इसके ऐसी हालत हुई है तो तने फ्रेंड हवा के जोंके की तरह होते हैं अगर हवा नहीं हो तो इस माताना क्या हुआ है यह तेरे से च्ब वेले कि अपंश्रा premi 집 में किँ यूद्प्र टो पर शूपर मार्कट तो इसमें प्रप्लम क्या भूला है आंप स मैं जिसए नहीं जानता था और वे तो क्या ड्स 10,000 रुपया उधार होगा दस लाख यार यह तो बहुत है यार गवर्मेंट जिस तरह किसानों को पैसा दे रही है वैसे तू दे रहा है किया मैंने सुचा था वो लोटा देंगे तुछ से जिन्होंने करजा लिया है वह चुपकर घुमेंगे लेकिन तेरे पैसे नहीं लोट यह दो बाते हुए देखा है माने टाटा तो फ्रेंड्स को छोड़ देगा क्या तू रीकावर होने से पहले तेरा सारा पैसा रीकावर हो जाएक यार चलो यार इसमें यह वो लिस्ट हाँ रवी शंकर पाच जार एकसा रुपे भवानी दस एकसा रुपे नारायन शेहार एक लाग पचास रुपे राजमोंद रेटी पता है यह मिस्टर इगो कॉन है मिस्टर इगो अरे असे घबरा क्यो रहा है जो पूछा रहा है उसका जवाब देना तो इस एरिया का बच्छों को बलून पसंद है वैसे उसे इगो पसंद है कुछ लोगों का इगो तो कुछ अरे हम जैसे लोगों का पैसा लेकर वो एशी करता रहता है एक बार को दौत से पंगा लेसे यह पर उस से पंगा नहीं लेसकते तो वह क्या बिकॉड लें तो कोई भी देख सकता है पिंजरे में जाकर फोटो घिजने वाला ही मर्द होता है थोड़ा जादा नहीं होगे इ मैं बोलो का रहता है तुम जब भी इंजेक्शन देती हो तो मेरी नस फटकने लगती है इसको कहते हैं नस की वीकने मेरे इगो को अगर हट किया ना तो तेरी नस निकालकर मैं गिटार बजाओंगा तू चालू रह फुल जड़ी तुम मेरे दिल में हाग लगा रही हो शर्मा गई तुम्हारी मुस्कुराहट के लिए मैं फुर शर्मा लगा सकता हूं मिस्टर ईगो नामे तो ऐसा लगा था बहुत बड़ा गुंडा होगा लेकिन यह तो शकल से कॉमेडियन लगता है नमस्ते भाई कौन ह तुम थोड़ी देर पहले फोन किया था ना और यह मेरा फ्रेंड है क्या रहे अपनी आंटी को चश्मे के पीछे से क्यों गूर रहा है आंटी तलवार की धार है बनाना को बनार सी साड़ी पेना यह पसंद अच्छी है आप दोनों के बीच में जनरेशन गया बहुत आता ह यह मेरी गल्फेंड है वही सोचा कि बीवी ऐसे कैसे हो सकता है मेरे एगो को हाट नहीं क्या था फुल जड़ी तुम उसे क्यों गूर रही हो मैं इसे घूर का रही हूं जी बस मेरी आखें उस पर बार बार जा रही है सुनो तुम अपना फोकस सिर्प मुझ पर रखो चलो मिस्टर इगो भाई यह कैसा मजाक है मिस्टर इगो से गेम खेल रहे हो आखिर तुम लोग हो कौन सूपर मार्केट रतना दिप के मालिक की हम लोग फ्रेंड्स है हाँ हो तो उससे क्या भाई उसके पैसे उसे वापस दे दो ना प्लीज भाई पैसा डाल कर निकालने का प्रोसीजर इस मिस्टर इगो के बैंक में नहीं है, यह दिवाला निकालने वाला बैंक है, यहाँ सिर्फ डिपोजिट्स होते हैं, विड्रॉल नहीं होते हैं अब 8 टीम तो तु आई गया हूँ, अब पैसे कैसे निकालने हैं मुझे पता है तो में पैसे निकालेगा तू तो ऐसे मसाज करते हैं क्या, भाई का भेजा इधर ठीक से नहीं कर सकता, ठीक से कर, अब यह मैं कह रहा हूँ ना, इधर इधर मसाज कर देखो भाई मेरा दोस्ट प्रॉब्लम में है उसे पैसे दे दो आरे देखो मैं कहा रहा हूँ ना यहां मसाज कर भाई का भेजा कुटने में है उसे ओई लगा कर मसाज करेगा तो भाई का दिमाग ठीक से काम करेगा समझा वैसे तू बराबर कर रहा है परफेट कर रहा है ए एक लाग रुपे की तो बाद है आए रे मेरा अंगुठा बाई ये देखो मेरे पैसे देकर इसे ले लो हां अंगुठा चिल लो करें अवर करें आए पत्वा करनु घंडें अधीं गुकुर अधीं रहते हुए इस्ची ज़ीए गुद刑 इस सब्सक्राइब करें देख़रो में चाला है यहां से सब्सक्राइब नियुक्त है जलोकी जलोकर पकलो उने आत्सकर प्रॉछ कोगा हो डिया। हो तो लोलू। तो अभालं कि ढेंगा ने पाज़ को जाएगा। एई-बना ने जैसे दिजने जेका। अबजा रिटीक्नोगा। है एए-बना गेड्टीक्नोगी जाएगा। गिरा दे हैं। घरा दे हैं। तुक रूद रोट्ष बस गळा खाया करो काया जाएगा बजके तेरी तो इसका तो दिमाद भी उड़ गया बॉर्च पार लिया परिक्षिक्षा निया है तुम्हारी देहां की मुझे हाथ लाटते ओन तुम्हारी जो जो भॉआ परशार मातो बाई डॉक्टर को बुलाया आता ही होंगे नमस्टे नमस्टे क्या प्राब्लम है भाई का कट गया क्या कट गया अंगुठा सार अंगुठा मैंने सुचा कि इसले तो बड़े करना चाहिए वरना अंजाम बुद बुरा होता है अरजुन के लिए द्रोडाचार ने जिस तरह से एक लवे का अंगुठा ले लिया था ना उसी तरह उसने अपने दोस्त के लिए अरे डिटेर्स बताने के क्या ज़रूरत है डॉक्टर सहब मेरे शरीर में बीपी शूगर कुछ भी करके मुझे बचा लीजिए इतनी भारी बरकम बॉड़ी है और उसमें इतनी सारी बीमारिया पाल रखी है तुम आखिर इसके साथ हो क्यों ब्लड जा रहा है डॉक्टर एक गंटे में तुम भी चले जाओगे ये ब्लड अगर तुमने किसी ब्लड बैंक में डोन में क्या पहले हो पैंसिल इतना है इस्ज़त से कहता हूं बहुत कांग उठादे दे वर्ना कुंडे साब ने खड़े और ये पैंसिल चिल रहे है तंकी के बाद भी कोई एक्स्प्रेशन नहीं मुझे तो ठीठ लगता है बाई मच्छर के जैसा है तू तेरे से क्या डरना तेरी तो पिन यह पाई है पॉस्टलिटी देखकर पॉसंब को कमने ही समलना चाहिए जिसमें स्मार्टेस होता है वहीं तकत वर होता है आजा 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 ये रही है ये अनर्जी ढूर्ग है इसे पीकरते को बहुत पुद्र आएगा हाँ भाई यो तो फिनाल जा सब लग रहा है अशिर्वार मिर्ची पावडर कलर कम तीखा ज्यादा यह तुम मुझे क्यों बता रहा है आंखों डालने के लिए बता रहा है मेरा आंग उठा मिला आप तो सिर्फ बातों से बेंड बजाते हो यह तो लाद गुंसों से बेंड तेरे पैसे में भिजवा देता हूं मेरी उंगली तु सेफ है ना उंगली एक तम सेफ है पैसे देकर ले जाओ अरे वह सेफ है जल्दी पैसा ले जाओ अगली अगली आप अप अब इस चलीश चलीश अटासी सो भाया यह जागे चिपकर दे यह अब कुछा ना कितना कम जोर हो गया यह जा रहा है यह जा रहा है ऐसे घूर क्या रहा है पढ़ना हुसा एना है मैंने का ना पढ़ना है सब के लिए सूचना रख नदीब सुपर मार्केट में इसने भी कर जा लिया है वो जल से जल तुकारे वरना मिस्टर इगो की तरह उंगली काट कर बेज गया जागा और कर जब आप ले लिया जाएगा वाई मुझे एक डाउट है क्या तुम लोगों ने सचमे एगो की उं लोग मेरी उंगली कटने पर कितना अफसोस कर रहे हैं तो उंगली दिखा दो ना वाई अचाने कितनी शांदी क्यों हो गई एक बाजरा उधर देखो अरे ये लोग ऐसे क्यों भाग रहे हैं वह आपको देखने नहीं आते वाई तो फिर आपके उंगली कटी है नहीं ये कन्फर्म करने आते ऐसा विश्वास नहीं हो रहा है गया जला है अगे बाल जला है एक हम चला हो अगे बाल टी कियों है सब बोसूल हो गया है यां जो भी था सब बुष्व और यार तेरे जैसा दोस्तों ना तो कभी किसको प्रॉब्लम नहीं सकती सच में तुम्हारा शुक्रियादा कैसी करूं समझ में नहीं नहीं आए आँटिया अब ही ऐसी बात कर रही है हमें आदत नहीं है भाईया थैंक इसो मज़ भाईया ओ नो तेरे फेस पर सेंटिमेंट सूट नहीं करता तेरी शादी है शर्माने के प्रैक्टिस कर जा थीक ठीक है ठीक है लड़की वाले आ रहे हैं तैयारी शुरू करो शूर अब यह कहां से आगया अंकल मेरो दोस्त को आप जानते हैं क्या जित्रा में चंदर बाबु नायडू को और जित्रा में वाई-एस जगन रेटी को जानता हूं ना उत्रही मैं इसको भी जानता हूं अच्छे से जानता है उसका नाम बदरा राजू है मेरे पापा का तुझे मेरी बेटी तो याद है ना बहुत साल पहले मतला बच्पन में देखा था अरे तुझे अभी देखेगा तो कभी नहीं भूल पाएगा मेरी बेटी गुडिया जादू की है वह पुडिया उसके पीछे है पूरी दुनिया थे बेटी गुडिया आजा आजा अरे तु इसे घूर क्या रही है तु बचपर में जिसे शादी करना चाहती थि यह वह पापी है और इसे हाई तो भोल इस लड़की से शादी किया तो जिंदिगे पर इसकी बॉड़ी का बोड़े गार्ट बन जाएगा जाएगा कैसे लेगी एक जूड़ा सा कामे में अभी आता हूँ आहां मैं आया तुमनों क्या करें चलो यह क्या है डैडी डोंट वरी इसने वन टू थी का पड़ा हुआ है तू जाके इसे वन फोर थी का पड़ा दे अब जा ना यह सा उसे अलो वर्दराज जी कौन है वोनन का दामाद यह क्या यार यह डिजाइनर अभी तक क्यों नहीं आया पता नहीं अब तक क्यों हां यार बहुत लेट हो गया है क्या है अभी तक तैयार क्यों नहीं हुए एक्चली हम लोग को साड़ी पहननी नहीं आती इसलिए हमने फैशन डिजाइनर को बुक किया था तो क्य काव्या काव्या यह सब क्या है तुम्हारे भाया तुम्हारी शादी के लिए रिष्टे देख रहे हैं और तुम घर से भागती रहती हो यह चौथी बार था भावी पहले ही कह चुकी हूं मुझे अभी शादी नहीं करनी आप जब भी रिष्टा देखेंगी मैं भाग जाओंगी तुम दोनों भाई बहन के बीच में मैं फस गई हूं अच्छा वैसे वो है का तुम्हारे भाया आते ही होंगे जाकर तयार हो जाओ तुम्हें देखने लड़के वाले आ रहे हैं हां फिर से तुमने किसी को बुलाया प्राबलेम होगी तेरे भाई के बोलने पर इतना बड़ा रिस्क लेरा है चल वाग निकल यांसे जाओ हा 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 ह९। क्या रध्या तेरे ग्रसात बाते हैं पोलिस वालों को मार कर भाग रहा था इसलिए इंकाउंटर करना पड़ा है इससी फाइल पर जजमान लड़की का नाम काव्या है बहुत अच्छी लड़की है और उसकी क्या तारीफ करूं एक सांसारिक लड़की के सारे गुड़ उसके अंदर है इनसे मिलिये ये इनकी पत् भाती हैं कि इनके बारे में कुछ नहीं है फैरे में चैर पूरा शहर मेरे नाम से ही जो प्यार करेगा फिर दोखा देगा उसे में नहीं छोड़ूगा ऐसे लोगों कुछ सबक सिखाने के लिए हैं मैं एनकाउंटर करता हूं प्यार के नाम पर जो लड़की को दोखा अरे टीवी वाले ऐसी दिखाते रहते हैं टीवी देखकर के डरिये मत ये प्रोफेशन में सीरियस हैं इसके अलाबा एक दम फैमिली मैं सही का ना ठीक है जरा लड़की को बलाएं बेहन को बलाएं काव्या हाँ काव्या ये क्या है पंडी जी आप में से दूला गौन है ये तू बैठ जा ये क्या पंडी जी आपने तो कहा था कि लड़की संस्कारी है ये तो टावल में ही आगे लड़की मॉराल वाली है इसलिए मॉडन कपड़े पहनती है मुझे पशन ने रड़ी अभी तो हम इसे सिर्फ देखने आए और ये टाव करेंगा मैं बात करता हूं आप से चलिए तो ये क्या कर दिया तूने मा नहीं है इसलिए कुछ बोलती नहीं हूं आप रिष्टे ढूंटे हैं और ये तोड़ देती है फिर भी आप रिष्टे लाते ही रहते हैं ऐसा कब तक चलेगा लोगों के लिए चाहे बनाते मैं भी ये क्या तुन्हें फिल्म कहा था यहां कहा ले आई एसीपी के बहन हो और इलेक्ट्रिक विल भरोगी तुम्हें पता है ना भाया कितने स्ट्रिक्ट है बिने बहाना बनाए भाबी घर से बाहर नहीं आने देंगी इसलिए ये रीजन देकर आई हूं इस तरह तो फिल्म मे हो जाएगी हम टाइम पर पहुंचेंगे तुम अरे यार मैं हूं तुम्हें याद नहीं आ रहा उस दिन हम लोग शादी में मिले थे अब कुछ यादाया हूं यस यस यादाया तुम्हारी डांस्टे तो शादी बीचाट चांद लगा दिया था तुम जैसी लड़की ने तरिफ की तो जरूर कुछ काम होगा तुम समझ गए बता दो क्या काम है मेरा बिल भरोगे तुम बीच में आकर बिल भरने को बोल रहे हैं कैसे चलेगा जाकर लाइन में खड़ा हो जाओ यह मेरा बॉइफ्रेंड है वह फ्रेंड हम लोग कॉफी साथ में पीते हैं शामी साथ आपके बाद हर लड़का लड़की इस शहर में एक जूसे से मिलने से डर रहे हैं सर वहाँ बिल थांक यू सॉरी अन लोगों के सामने तुम्हे अपना बॉर्फिन के यह तो अके बाइस यू एक्स्क्यू में था पूली एक है मुझे यह याद यह याद थांक्यू अप्य सब्सक्राइब करें यह तुम से मुझे कुछ बात करनी है चलो कौन है आप लोग ए सर कौन है पता निये क्या कोई भी हो मुझे उसे क्या आई रंकर्ट डिसकॉशन महीं करना है मुझे रिजल्ट चाहिए सर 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 मेरी बाब सुनिया सर ग्योरे तूसे लव करता है क्या लव और मैं सर उस लड़की से प्यार करना तो दूर मैंने तो उसे फूल भी नहीं दिया सर सच मैं सर आपकी कसम मेरा यकिन कीजिए यह तेरे लिए लास वानिंग है अगली बार अगर तुझे उस लड़की के साथ देखा तो बाच्चित नहीं करूंगा सीधा शूट कर दोगा चोड़ दो इसे ओके साथ यह क्या हो रहा है बबा ट्राफिक के सिगनल की तरह यह हर जगा मुझे नजर आने लग गई है उस दिन इसी लड़की की वज़े से मुझे मार पड़ी थी अब इससे बत अता हूं वह मॉल के थर्ड फ्लोर पर है आप शो मीदीज क्या है आपका नाम नहीं पता ना इसलिए पेमेंट के आंकड़े से बूलाए तुम यहां क्या करें हो शॉपिंग करने आये हो शॉपिंग करने नहीं हां तुम्हारे लिए आया नेरे लिए हो क्यों फॉलो कर रहे हो फॉलो मैं तुम्हारा नहीं बलकि तुम मेरा कर रही हो उस सेल्फी की वज़े से मैं बहुत बड़ा सेलेब्रिटी बन गया हूं वो कैसे बताता हूं तुम्हारी फैमिली में या तुम्हारे रिलेटिव में कोई बंदा पुलिस वाला है क्या ड्रिंक तुम्हारा भाई है। चीर्चर्ष आजा यार बैट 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 जा किया है इतना डल्की होई एक पैग मार ना चुप चाप सुनना वहाए एक लड़की मेरे साथ डांस करी थी ना वह लड़की एस सब्सक्राइब लड़की दो बार मिली तो उसका भाई मुझे उसका लवर समझने लगी तो उसके पास क्यों गिया था तो मैं उसके पास नहीं बल्कि वह खुद मेरे पास आई थी वह पह लड़की और तेरे बीच क्या संबन्द है चुप चाप उसके भाई को बता दे यह काम करेगा क्या अरे पाप्रे उसके सामने गया तो इंकाउंटर कर देगा इस वक्त केट से जाने से अच्छा पीचे से जाना अच्छा रहेगा यह वाल तो चाइन वाल की तरह लग रही ह काहँ हैं करने दो तो मेन डर गयाकर विल्ली और दीवार क्यों चुट रही हो तो क्या शेद्री की जैसे चड़ो यह तुंहां क्या कर रहे हो तुम्यारे भाई से मिलने के लिए आया हो यह बैग लेकर तुम कहारे यह जा रही हो ऑपनी घर से भाग रही हो你在 नहीं नहीं जोगिंग के लिए बैक ही क्या जुरोता है सब पता कर लिए अब बताओ तुम यहां के ऐसे तुम्हारा भाई हम दोनों को लवर समझ कर मुझे खत्म करना चाहता है मैं तुम्हारे साथ मुझे लव से नफरत है ज्यादा टेंजन नहीं है एक बार तुम अपने बहाई को बता गर भागो ना अपने भाईया को बता पाती तो इस तरह दिवार पांगर क्यों जाती मैं तुम्हारे चकर में मैं प्रॉब्लम में नहीं पजना चाहिए अरे सुनो तो एसी पिसाप एसी पिसाप आपकी भाग रही है आपकी बहन कोई रिष्टा नहीं है अर पेरी बहन को भगा कर ले जा रहा है शेहर में नाकाबंदी कर दो वह इस शेहर से बाहर नहीं निकलने चाहिए वह की सब्सक्राइए अगर मैंने तुम्हारा भाई मुझा फॉलो करेगा सुनो ना अपने भाई को एक बर बोल दो ना अरे वह भाई साफ वह भी बहन अपने चली जाता है मैंने तु बहुत एक है जब मेरे पैसेंजर मुसीबत में होते है ना तो मैं उन्हें बीच रह में नहीं छोड़ता एक फोन पे रिक्षा वाले जमा हो जाएंगे बस बताओ मुझे क्या करना है एक काच्य कोड़ा रिल्वे स्टेशन चलो बस इतना ही तुम लोग पीशे की तरफ देखो अलो सर कहा हो तुम लोग हम लोग अभी रिल्वे स्टेशन पे हैं सर कुछ भी हो जाए वो लोग बचने नहीं चाहिए है और जगे अच्छी तरह चेक करो दांसर है चलो शाहर का कोना कोना चान मारो प्लिस यापर क्यों है वो तो हर रिल्वे आपल ली जाओ तुम्हारे भाई का नेटवक बहुत ही स्ट्रॉंग है कहीं भी जाओ मिल जाएगा अब तो तुम्हारी खैर नहीं है तुम टेंचन मतलो मैं स्टी से बाहर ले जाने का जिम्मा मेरा है लेकिन एक कंडिशन है वो क्या है शहर से बाहर जाने के बाद तुम अब भाई को फोन करोगी और उससे कहोगी कि हम दोनों के बीच कोई रिलेशन नहीं है डीलो के ना कि भॉग पर रही हूं ठीक है जल्दी से आजा मैं तेरा ही वेट कर रही हूं रूख जाओ यहीं पर रूख जाओ शादे के बाद बदल जाती है ज्यान रखना तू कहां से मिल गया भे हमें हाँ मैं तू आपकी भलाई के लिए के रहा था अब जाना जाओंगा हाँ अब फोन रखो भाई हम सब को छोड़ कर क्यों जा रहे हो भाई अरे उस बापी की वज़े से मेरी उंगली कट गई उसके लोगों में मेरा डर हट गया मेरी गल्फिंट भी किसी के साथ भाग गई सुनो रेकिस्तान में तो हम लोग बिना मोबाईल के जी सकते हैं लेकिन जहाँ इस जी सकते मेरी बहन ने मेरे लिए एक लड़की देखी है शादी करने के बाद मैं गाउं में ही सेट हो जाओंगा लाओ मेरा बैक दो जब शादी करनी थी तब तो किया नहीं अब क्यू कर रहे हो भाई सुनो तोता को मैना की और आदमी को मीना की जरूरत रहती है इसलिए तुम लोग भी बैचलर लाइफ छोड़कर शादी करो और फैमिली लाइफ को एंजॉय करो अब हमारे लिए सोच इमोस्टन नहीं होना इमोस्टन नहीं होना अब हमें छोड़कर बचारिये अब है अब सुनों मेरे लिए तुम लोग मत रो अपने लिए अपनी होने वाली के लिए रोना सीखो गाड़ी आगी मैं चलता हूं कर बचाब बहुत लूँ हो तुम मुझे यहां के लेकर आयों बताता हूं बैग दो एः जब तुम मेरे घर की दीवार पर चड़े थे ना मुझे तभी डाउट हो गया था कि तुम में बहुत बड़े चोर हो अरे बापने तुम्हारा घर एक बड़ा सा पैलेस था और तुम वहां से जूल्री लेके भागी हो हां अरे बैग दो फिर बताता हूं मैं आइडिया लगाता ह करेंगी सुना में भी आ जाए तो भी रेडियो कर निकलेगी क्या इसके लिए यही चाहिए था मुझे तुम करने की क्या सोच रहे हो कैसा लगा एडिया तुम तो स्मार्ट निकलेगा अरे वो देखो ट्रेन आ चुकी है चलो ओके है अरे चेन किसने खीची पगड़ो है चलो है अब है बॉम्बे एक्स्प्रेस का टाइम हो अब ही तक आई नहीं बीच में किसी ने ट्रेन को रोख दिया इसलिए लेट हो रहा है है जा वेट कर रहा है अब बोलो सर वो लोग बॉम्बे एक्स्प्रेस से आ रहे होंगे विकारबाद इस्टेशन आ जाईए चल्दी से जीप निकाल चल कितने खुपसूरत है ये शादी के लिए जिस हसीना के सपने देखता था उसे हकीकत में अपने सामने देख रहा हूं मेरा जीवन सपल हो गया किसी भी तरह इसे पठाना होगा एक आदमी मेरे साथ बत्तमीजी कर रहा है कौन है वो वो देखो वो रहा है अरे तो यह इसका लवर है मैं जहां भी जाता हूं यह मेरा पीछा नहीं छोड़ता वो क्या तुम जानते हैं इसे बहुत अच्छी से जानता हूं मिस्टर इगो बहुत बड़ा रावडी है उसक चाहिए तुम कुछ नहीं कर सकते तो बोल दो मैं उसे खुद निपटलूंगी अरे रुक इससे एक बर पंगा लिया तो इसने मेरी उंगली काटी फिर से लिया तो पता नहीं क्या काटेगा उससे तुम रिवेंज लेना चाहती हो ना हां तो फिर उसे लाइन मारने की बज जाएंगे इसा लगा आइडिया सुपर तो फिर देर की सबस्क्राइब की जाओ ना तो अब कि वह देखो मैं हांसम वाव उस दिन तो यह हमसे बच गया था आज चाहें जो भी हो जा इसे छोड़ेंगे नहीं है तुम लोग यहां कैसे उसे शादी में भाग गए थे ना तब से हम तुम्हें ठून रहे हैं आज हम तुम्हें भागने नहीं देंगे तर असल ट्रेन में अच्छा नहीं लगेगा हैंसम वह तो इदर मैं हूं और उसे हैंसम कह रह कोई अपनी गल्फ्रेंट से पूछे बिना एक्स्ट्रा सीम यूज नहीं करता लेकिन इसने तो पूरा टावर ही खरीद लिया है कैसा लगा अब मेरी बार यह मुझसे बर्दार्श्ट नहीं हो रहा अरे को नेरी तरफ भी तो देखो अरे सुनो मेरे अंदर भी बहुत टैलेंट है इस पर तो एक साथ दो दो चली गई अरे क्या चल रहा है कितने अच्छे से पहनाया यार पहले कभी किसी नहीं पहनाया पर यार ओके बाइव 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 बचके आप यह तुम्हारी वजह से मेरे आवडिजम छोड़ कर गांधी जम जोइन किया हूं शादी करने के लिए गाउं जा रहा हूं सॉरी भाई वह बैठी है तुम्हारी लवर है ना गलती से उसे पटाने की कोशिश कर आता है वह लड़की मेरी लवर नहीं है फ्रेंड है फ्रेंड है तो मैं कंटिनीव रखो क्या बाइव शुरू हो इस पर गुछ गलत नहीं ना कुछ भी गलत नहीं जाकर बात करो यह हुई ना पाट यस कि अपने वारी लड़की बड़ी वस्त है मुझे देख रही है मुझे से प्यार हो गया प्लीज वहां जाकर बैठ जाओगे फ्लीज मेरी सीट से तुम्हें उठा रहे हो वैसे तुमने सीट खरीद या ट्रेन खरीद लिए टिकट खरीद के बैठा हूं ज़रा दिखाना त देखो एक मिनटी दर आओ क्यों आओ तो देखो इससे पहले भी तुमने मुझे मारा है अब चुप चापे नहीं चलेगा अपने बाइस पता नहीं क्या यह बात तो आपको पहले बितानी चाहिए थी जानते हैं बेवज़े आपको गलट समाइब मैं सौफ़ेर इंजिनियर्स को बहुत पसंद करती हूं यह क्या क्या पैसे क्यों फेक दिए ट्रेन से जाते समय अकर पैसा पैकते हैं तो आपके मन में जो भी इच्छा होती है पूरी हो जाती है मेरे मन में भी इच्छा है आपने तो अपना वॉलट ही भेंग दिया मैं भी आपके जैसा सेंटिमेंटल हो जी आपके जैन की ज्वाव, जैन की ज्वाव हमें जाना है हाँ एनी हेल्प चेन कीज़ेंगे क्या आपके लिए चेन तो क्या में ट्रेन को भी की चुगा है आप मैं समझ गया हमें यहां से भागना होगा अगले ट्रिशन में आपके लोग आपका इंतिजार कर रहे होंगे यह सो स्माइट अभी किसना हूँ मेरी डालिंग का बैक आहां है डालिंग यहां चैन किसने कीचि सब इसने मारा था उसे दिल पर मत लो यह अरे भाई इस के लिए तुम्हे फाइं बढ़ना होगा है रे ऐसके ने सर्फ एई क्या तुम्में पता है की मेरी लवर कहा गई मैं चुप चुप फाइन देते हो कि नहीं क्या कहा रहा हूं पहले उससे सुनिये तो वालेट मैंने बाहर ठेग दिया पैसे उसी में और काट्स भी यह कहानी रेल्वे पुलिस को बता हुआ अब तुम लोग जाओ अब तुम है क्यों बताओ काला चश्मा पहन कर हीरो की तरह पूछो के तो बता दूंगा क्या सर कोने तुझे पता है अरे तुम कोन हो बुंडे हो बुंडे हो मैं ऐसा शेर हूं जो अपने शिकार की हड्डियों तक को नहीं छोड़ता मेरे गुस्से से तुम लोग जल जाओगे मेरे आउटपुट का तुम्हें अंदाजा नहीं है अमा पुलिस के सामने डालोग मार अरे सर आप पुलिस वाले हो सर गलती हो गई सर रोंट चेंज वह शेर कहां गया वह आउटपुट अचानक कहां गया चोड़िये ना चमड़े के जुबाने फिसल गई सर तो यह बता ट्रेन की चेन क्यों खीची वह मैंने अपनी गल्फ्रेंड के लिए खीची सर तेरी भी प्यार करने माली इसके साथ लड़का भी होना चाहिए इसका फ्रेंड है वह दोनों फ्रेंड नहीं है वह दोनों लवर्स हैं तुझसे चेन किच्वा के वह भागने में कामियाब हो गए अरे पाप रही वह अब सरह इतनी शातिर निकलेगी यह तो मैं सोच भी नहीं सकता है की विःधिश को दने तो घबाएं में तो में इसे धार सरदक देगा तयु geht टुमारे चैनल यह असा क्यों प्यार का मतलब क्या है तुमें प्रपोस कॉर में नहींतों करना तबी तब है कि उइसे ड़िबार मिला क्रसेगा देगा अरे उसके बाप का राज है क्या इतनी बोली शकल पर उसे तरस नहीं आता एक बार तो मैं बाल-बाल बज गिया था तुम हस क्यों रही हो सिंपल सी बात है आज पोर जी चलता है टूजी चैसा स्लो रहोगे तो कैसे चलेगा अफडेटेड रहना चाहिए कहना क्या चाहती हो उस दिन मॉल में उन्होंने गोली तुम पर नहीं चलाए थी और शोरूम के अंदर एक क्रिमिनल था इसका मतलब तुम्हारा भाई मुझे नहीं मारना चाहता है यह बता कर तो तुमने कड़ी धूप में भी मुझे ठंडग पहुंचाई अब तुम्हें मदद करने की कोई जुरूत नहीं है तुम अपने रास्ते जाओ मैं अपने रास्ते जा रहा हूँ बाई मुझे बीच रास्ते में छोड़कर जाओगे बेल मिलने तक ही जेल में रहता है उसके बाद आदमी आजाद होता है तुम्हें सिर्फ बेल मिली है केस क्लोज नहीं हुआ है मैं समझा नहीं अब मेरी बात सुनों हम दोनों को उन्होंने साथ देखा है तो मेरे भाईया कंफ मेरी जान नहीं तुम्हारी जान खत्रे में है समझ गया समझ गया इस वक्त हम टाइगर जोन से गुजर रहे हैं अचानक ताइगर आ गया तो आप क्या करोगे सर हम तो उसे तुझे खिला कि हम लोग चले जाएगे आप से मैं यही उमीद करता हूँ लुक्त सर्फ तरफ सर्फ गाड़ी रोके ना सर क्या बख्वास है सर मुझे जोड़ से लगी है कंट्रोल कर नहीं रोक पाऊंगा सर मुझे शूगर की बीमारी यह सर प्लीज सर गाड़ी रुकवाईए सर थे तो बेकार में गाड़ी गंदी हो जाएगी सर एक्स्टा पैं सर अब भगवान हो सर क्या भाई मैं क्या कोई फिल्मी हिरोईन हूँ जो तुम लोग पीछे आकर खड़े हो गए हो अरे ऐसे खड़े रहो गए तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ प्लीज यार जाओ यहां से मुझे थोड़ी तो प्राइविसी दो चले जाओ है भगवान अरे पाप्री आखिर इन्होंने यकीन कर ही लिया एक गोवर्धन रिड़ी यहां से बच निकलने का यहीं सही समय बच्पन में चुरी करके भागने का एक्स्पिरियेंस अभी काम आ रहा है गोवर्धन रिड़ी भागते चला चल रुखना नहीं क्या कर रहा है यहां चल बाख भी और पेशन्ट को कई यहां से मारता है क्या बख्वास कर रहा है आपने सुन लिया सब्सक्राइब आं यहीं छोड़के चला जाओं चल जीब बाख यह का हुआरे का रग्षी क्या पनाथी लगई है मैं खुशी कऊशी रेकावरी करने का क करता था लेकिन तुम्हारी वज़े से कवरेज एरिया के बाहर चला गया हूं कि सच में सिगनल गायब हो गया है जिसके घर में लड़की होती है वह घर की दीवान उची बनवाते हैं ताकि जंपिंग ना हो सके अब समझ में आया कि तुम अपने घर से क्यों भाग कर आई हो तुम्हारी जिससे शादी फिक्स हुई है वो तुम्हें पसंद नहीं है सही ना सही कहा है तुमने हाँ चलो हीरो इन से भी ज्यादा तेवर हैं इसके तुम्हें हेल्प चाहिए क्या कोई जरूरत नहीं है मैं इसली क्रॉस कर सकती हूं औवियस है कंपाउंड वॉल्ल जम कर सकती हो तो यह नाला तो कुछ भी नहीं है अरे कितना समय लगा रही हो जल्दी आओ यार जो लड़किया ऐसा कहती है कि मैं कभी नहीं गिरूंगी कभी नहीं गिरूंगी उसे किसी ना किसी के तो आगे गिरना ही पड़ता है चलो पानी बहुत थंड़ा है मुझे पानी में गिराया तुमने सर जर्नी बहुत बूरिंग है सर एफेम तो लगा दीजिए ना अब सर आप घूरते क्यों रहते हो मैंने तो इंटेंटेंबेंट के लिए कहा था किसका है मेरी बहन है सर बात करना उससे वह परसनल बाते कर सकती है सर अभी नहीं उठाओंगा बढ़ेगे एक सोड से उठाके बात कर स्पीकर पे कई अधी लेकिन रास्ते में कुछ दोस्त मिल रुक गया अरे किसे दोस्त मुल्द काणें शादी बैंड की आवाज ए bank इसका मतलब तीन महने के बाद बिना मेहनत के मैं बाप बन जाओंगा तो तुम क्या बोलते हो हां कर दू अरे तू क्या मुझे पागल समझती है मेरे लिए डिवोस्ती प्रेगनेंट और इसके अलावा तुझे कोई और नहीं मिलती क्या करो भई आपकी शक्रते किसी से शादी क्यों नहीं की एक गल्फेंट सम्हाल दाता सर वह भी किसी के साथ भाग गई सारी मेहनत मेरी बेकार हो गई सर इसलिए मैंने सोचा कि अब शादी कर लो तेरी उमर कितनी है थाटी है सर अब थाटी प्लस टेन फॉर्टी है सर फॉर अब ही परस्नल सवाल यह पूछ रहा है अभी क्यों मारा सर फिर से कुछ बोला ना आपको महसूस हुए है सुनाई दिया दोनों महसूस हुए तुझे लगता है तुम मन में बोलता पर तुछिला के बोलता है ठीक है सर उसे कंट्रोल करना सी अच्छी बात है अरे यार फॉरेस्ट में टूरिस्ट के जैसा सो रहें यह लो इन लोगों के उठने से पहले मुझे भागना होगा सुच भारत को तुम जैसे लोग ही गंदा कर रहे है रास्ता बिल्कुल साफ है कोई जानवर भी नहीं गोवर्दन डेड़ी यहां से भागने का सही मौका है भाग लो घर तो बहुत दूर है और अंधेरे में इस जंगल में डर भी लग रहा है साप नहीं दिखना चाहिए भूत भी नहीं मिलना चाहिए अगर मिल भी जाये तो मैं उससे डरूंगा नहीं जाये पाउस्टार लगता है वहां पर कोई है साफ दिखाई नहीं दे रहा लेकिन वहां दो लोग तो हैं लगता है जंगल में पिकनिक बना रहे हैं मेरे को अच्छा कंपनी मिलेगा अब ब्रदर जरा सुनिये ब्रदर यह तो पिताल की तरह पार-पार हमारी पीछे आ रहा है चलो इस पिताल का ताल भी गाड़ते हैं प्रिया हमें मरे हुए दस साल हो गए इसका मतलब यह तूरिश नहीं भूत है इस खुशी के मौके पर तुम्हें क्या चाहिए लिवर फ्राय किद्नी की खिच्डी इंसान का ब्लड चाहिए अरे यह तो ऐसे ओडर दे रही जिससे फाइव स्टाउट होटल में हो अरे बचाहिए अरे भगो अरे भुछ समझ कर डर गया इसके बाद वहमें कभी परिशन दे करेंगा और क्यास है यह है हमारी टाइट चलो रहे Hey पूसे जाहिए तुम्हें आयुसक्रीम जाहत है अखाल चुछ मारे कुछ नहीं समझ क्मझ करो रिच है ऑक कि एक मिनिट सोचने तो मैं कुछ करता हूँ पगड़ो इसे जल्दी चड़ो ना पेड़ चड़ना सीड़ी चड़ने जितना आसान नहीं है जब चड़ोगी तब पता चलेगा जाओ जाओ पहले चड़ो चड़ रहा हूँ मिल गया तोड़ो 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 वो नवे तोड़ो यह का आं गई कव्या कव्या जढ़ो जड़ो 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 अगहिर कैसे कर दिया बताता हूं कर दिया कंद। कि अ, सब्या提क कर दो टा उend settी कर दो लिवी लेगिव लेब है कर अ का लेखिव लेखिश कि अपिर जाना है तांडूर जाना है तांडूर क्यों जाना है वहां मेरा बाप रहता है यह बात है अगे जगर नहीं है पीछे जाकर बैठ जो अ मिले क्या नbak फिर से भाग निकले तुब बॉनिक सर तुब कहा गया था वे जॉगिंग कर रहा था सर जॉगिंग आउउ सच बोलना कब सीखेगा वे अब फॉरेस्ट में सिंगल जर्नी करने से ग्रूब जर्नी करना अच्छा है इसलिए में वापस आगया सर सही बोला जरा इसको जॉगिंग करवा फिर जीप म सब्सक्राइबी नुगल और पिर का मिफ्रम इव एफॉफ। बहुरा प्रस् यह रुच्छा बीदिकाता ब्रस् टान दोर चाओ जल्दी जल्दी तान दूर आ गया चलो बहुत-बहुत शुप्रिया भेट तुम दोनों घर से भागे हो दुनिया में किसी की हेल्प करो ना करो लेकिन लवर्स की बढ़ी जरू करनी चाहिए इसलिए मैंने तुम दोनों को लिफ्ट दिया अब यहां से पैदल जल कर जाना होगा अब यहां से पैदल कर जाना होगा अब यहां से अपने ख्याल रखना थैंक्सनि ठांक्स के सुरू दिस भाई को फोन कर देना ठीक है? घालो ठीक है चलो बख्चाई एना और चाहिए एना झाई एना थेंक्स प्ष्ट प्ष्ट व्ष्ट जटुटाँ पुष पंच एल इमें मरदोक एल बफरोफ लग्ट कि वोची बच्छा आए कि जिल्ला ये एक कि आए हुअ है हुआ है रही है अ हुआ लुठ मैं ठीक तो ना्या आपक्ता है अ है अ बाल आ कर दो उसे हाँ पिचर डौंट पिचर डौंट कर दो कर दो चलो कर दो कर दो कर दो कर दो एई, उस लड़की को छोड़ दे अरे पाप्रे, अरे पाप्रे, अरे पाप्रे ऐसा लग रहा भी इंट्रवल होने वाला है यही राइट टाइम है भागने के लिए भागो आप सब लोग कौन हैं? मालिक के लोग हैं हम इका हाले कर जा रहे हैं मालिक के घर पे कौन है, वो बीवकुफ भाई, भाई, मैडम को पता नहीं, इसलिए ऐसा कह रही है दुरा बाबू शुगर फैट्री, दुरा बाबू राइस मेल इस गाव में देख रहे हों सब कुछ दुरा बाबू के नाम से है इस गाव के लोग उन्हें भगवान मानते हैं इसलिए आप, अच्छा, लेकिन वो है कौन? इस गाव के गौड़ फादर है वो कङो के अच्छा, अच्छा बादर राभ हु libraries क्वां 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 थां युर ड्ल्म क्वां क्वां ku क्वां क्वां बाइस कर दो नहुम नहुम एना कम ठीजिए कर दिल को फिल दो देज़ कि दिल कर देजिए देजिए कर देजिए यह वो!!! कर देजिए गान यार जो खेंने प्वार आझा लूहारे लूहारे लूख लूणी गान लूहारे लूहाँ! हेई हमारे गाओं की जमीन को चीनने के सबने देख रहे हैं अगली बार अगर गलती से भी मेरी आंखों के सामने आए ना तो मार कर गाओं के बाहत अपना दूंगा उससे गलती हो गई बालिक मुझे माप कर देजिए बालिक तुम्हारा काम है घलती करना, मेरा काम है उसे सही करना, समझे की नए? समझ गया मारी को अधिया मारी मालेक, इने लेकर आगए बेर्ड जो हलो, हमें यहां क्यों लेकर आए हैं? लंगडी खोडी खेल निती इसलिए लेकर आए हैं, यह खेल छोटे को पसंद है इसलिए लेकर आए हैं छोटी? इससे देखकर तो किंकों की याद आती है, फिर यह छोटा कैसे हुआ? छोटे, छोटे अरे, बेटा, ओए, कैसा है रे तू? कितने दिन हो गया है तुझे देखकर तेरा एक फोन करने का भी दिल नहीं किया क्या, तुझे घर की याद नहीं आ दी थी, अपनी माँ को भी भूल गया क्या ऐसी बात नहीं माँ, एक्चुली क्या हुआ जानती हो वो यह तुम्हारी माँ है? सोनिया गंदी उसकी माँ है, यही इसकी माँ है, इसका मतलब वो छोटे तुम हो यह है चोटे बाबो और यह है बड़े बाबो इसका मतलब वो इसी के बापू, प्लो में निकल गया जी-जा जी जानते हो, अच्छा हुआ सही वक्त पर हमारे लोग पहुच गए, नहीं तो पता नहीं क्या होता, वैसे वो लोग थे कौन? तुम्हारे पीछे क्यों पड़े हुए थे? आक्चली वो लोग मेरा पीछा कर रहे हैं, इसमें आपके चोटे की कोई कलती नहीं है पहले बताओ तुम कौन हो, फिल्म में आने वाली आट की तरह बीच-बीच में कुद रही हो, हमारा इसके साथ रिष्टा क्या है? सेफटी के लिए पूछ रहा हूं, जीजू यह लड़की कौन है? यह यह लड़की मेरी फ्रेंड है हाँ अभी तो गल्फ्रेंड को फ्रेंड कहने का ट्रेंड चल रहा है, ससस बताओ अरे तुम लोगों को इस बच्चे पर गुस्सा क्यों आता है इसके घर आते ही सवालों की बारिश करोगे, तो यह घर से फिर से नहीं भाग जाएगा इसके दादा जी भी ऐसे ही थे, गुस्सा आया नहीं कि उठकर चले गए जो चले जाते हैं, वो लड़की को लेकर आते हैं क्या ए तु अपनी बक्वास बंकर सेफ्टी के लिए पूछ रहा हूं माजी यह कितने दिनों बाद घर आया है, इससे थोड़ा तो प्यार से बात कर ठीक है, जो हो गया सो हो गया लक्ष्मी, आज के बाद यह लड़का इस घर से बाहर नहीं जाएगा, क्लियर वो ऐसे ही कहते रहते हैं, तु चल प्रेश हो जाए थेंक यू दादी, मैंने तो तुम्हें एक रुपए का कोईन समझा था, लेकिन तुम तो गोल्ड कोईन निकले, करोड़पती होने के बावचु, तुम वो रिकावरी का काम क्यों करते हो, तुमने बाप की बापता फिल्म देखी है, हाँ, देखी है, मेरी कहानी उसके बि देटिंग करने वाला था, पब जाना, पाटी में जाना ये सब बहुत सोच कर रखा था, लेकिन मेरे इच्छाओं पर ऐसी डाल दिया, किसने, मेरे पापा ने, क्या, ये फ्लाश बैक है, बड़ा नहीं है, छोटा साही है, वो दिन था जब मैंने अपने इंजिनियरिंग क इसके बाद हमें खेत में जाना है मादी, पापा, मैंने एंजिनियरिंग की है, तो मुझे ऐसे कपड़ी क्यों पहना है, ये मुझसे नहीं होगा, नहीं पहनना चाहते हो, तो पहनने की ज़रूरत नहीं है, थांक्स पापा, तुम ये धोती कुर्ता उतार दो, और कुर्ता पजामा पहन लो, चले माली, मुझे उसे ज्यादा उम्मीद थी, तुम्हें उनसे क्या उमीद थी बाबु, तुम जाओ, कोई काम दंदा नहीं है, बीच में बापा का गुस्सा मुझे दिखा रहे हो, मैंने जो तुम्हें बता है, ये सब काम मुझसे नहीं होगा, तो फि ये लो, खाओ, होकट का मिल रहा है ना, अरे, हे इट्स मी, गगग, क्या कर रहे हो यार, मैरे पापा ओडर देते रहते हैं, और मैं उसे पूरा करता हूँ, सुभा-सुभा खेती करने जाना, शाम को राइस मिल में जाना, वही काम और टाइम बचता है तो इन भैंसों के सा और तु यूजलेस वही पड़ा हुआ है, कैसे भी करके अपने डैडी को कन्वेंस कर, यूके यूएस ना सही कहीं शहर में तो चला जा, और आ रहा हूं, भुकडो, आ रहा हूं, लठ हूसो, अरे, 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 गाली की टाकी में पेट्रोल वैसे तु पिये जा रहा है, फ्लाइट में जाओंगा सुचा था, ट्रैक्टर में जा रहा हूं, बब में नाचने का सुचा था, घेतो में नाच रहा हूं, फारी स्टार अटेल में ड्रिंग करने का सुचा, अब स्टार को देखके ड्रिंग कर रहा हूं, फॉरें में जीन पूरा बला कह रहा है तुझे चड़ गई है क्या उन्होंने तिरे क्या बिगाड़ा है बताता हूं बुनिया तो डाल दी है लेकिन अभी घर बनाने नहीं दे रहा है पौधा तो लगा दिया लेकिन बढ़ने नहीं दे रहा है रावर्ण ने सिता को हरन करके लंका में डखा वैसे अन्त पापा ने मुझे घर में रखा ऐइसा फादर तो घर में क्या चेर्च में बिन नहीं होना चाहिए तेरी तो एए नारथ के सामने और मेरे सामने सीक्रेट कभी बताने का नहीं मैं अभी पूरिशा अभी जाकर ने बाप को सारी सच्डfeit बता किनी बार का है कि सबजी जड़ा देख कर लाया कर छे लेकिन मेरी कोई सुनता कहा है अब यह क्या है दिखाई नहीं दे रहा है बैग है पर क्यों है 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 जाना चाहता हूं यह 11 बार तो बैग बाहर रख रहा है बेल देने वाला जज होता है डॉक्टर नहीं और देखो हमारी फैमिली के कुछ भी हो उन्हें मिलनी चाहिए लो वो आगे तुम तयार हो ना बैग अंदर रख दू क्या क्यों बेटे कल खेतों में दवा डलवाने के लिए कहा ता डलवा दिया इसे भी थोड़े डोस की ज़रूरत है क्या मतलब आ इसी से पूछ लीजिए यह बैक पैक क्यों गिया मेरे साथ पढ़ने वाले सारे जाकर सेटल हो गए और मैं यहां मुर्गी फार्म डेरी फार्म में जिन्देगी बिता रहा हूं पक्षी को सोने के पिंजर में रखकर उसे संभालने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसे भी उड़ने की इच्छा होती है यह आप समझ नहीं पा पाइद बात बन रही है तुम्हारी मर्जी हां इस क्लियर हां थैंक्स दादी हां गुड़ मॉर्निंग सर्मारी इंजीद्रिंग के वे चार साल हो गए इस दोरान क्या किया बहुत कुछ किया सर्सुबा सुबा खेतों में दवाड़ानना बैसों को खाना किलाना यह सब नह नहीं और बताता हूं न ट्रैक्टर चलाना राइस बिल में काम करना हमारे गाओं में सब का मैं ही देखता था सैप जावा सी प्लस प्लस ऐसा कोई कोर्स किया गया वो क्या होता है सर गिट आउट पंडित बनने के लिए मंत्र पढ़ना जरूरी है वैसे सॉफ्वेर एंजी चलो चलते हैं कि चलो आपने बापी पर ध्यान दिया वह बहुत टेंशन में लग रहा है वह फिर से घर से भागेगा क्या उसका कोई भरोसा नहीं है उसे इस घर में बांध है रखने के लिए समझ में नहीं आ रहा है क्या करूं इसमें इतना सोचने की क्या बात है आग लड़की चाहिए तब घर तो क्या वह चोड़कर भी नहीं जाएगा अरे ठीक से समझाओ ना शादी करवादी ना तो अपनी बीबी के पीछे पीछे गुमता रहेगा तो वह घर से तो क्या बेडरूम से भी बाहर नहीं आएगा सेफटी सेफटी अरे वा बेटा लगा था इसका दिमाग खाली है लेकिन क्या आइडिया आप तो आपने सार्टीफिकेट दे दिया अरे तो देरी किसलिए उसका तो बच्पन से रिष्टा पक्का हुआ है बद्र राज की बेटी से उसकी शादी करवा देते हैं दोनों अपनी आखों के सामने खेलते रहेंगे बहुत सही रहेगा जी है हाँ जीजू उस वर्दर राज को बुलाओ है उसे जैसे ही खबर मिलेगी वो ट्रेन से नहीं जीजू हवा में उड़कर आएगा है गुडिया किसी को भी किस्मत एक ही बार मौका देती है और हमें तो इन्होंने फोन करके बुलाया है अब अगर तु बापपी से शादी कर लिती है तो हजार एकड की नारियल की खेती और हजार एकड का आम का बाग सब हमारा हो जाएगा हम बहुत आया यह सफर कैसा था आपका सफर तो ठीक ही था तब यहां तक पहुंचे अगर मैं तो एक तम अच्छा हूं आपने जैसे मेरीज की बात की मैं सारा लगेज साथ लिए अरे वां भद्रराज तेरी बेटी तो बहुत बड़ी हो गई है यह लड़किया इतनी जल्दी बड़ी हो जाती है कि पता नहीं चलता तू भी तो ताड़ की पेड़ की तरह इत्रा अंधर है जाकर मिल लो मैं थोड़ी देर में ठीक है जलो नमाजी पर दामाजी के साथ तो मेरी बेटी की शादी होने वाली है तो फिर यह किसके साथ घूम रहे है कौन है यह शहर से आई हो तुमारी बेटी से कंपटिशन करने गुडिया इसे पताना शुरू कर दे अपने प्यार के जल में फसा ले इसे कहीं मिस्ता हूँ नमाजी आपके शादी हमारी बेटी के साथ फिक्स हो गई है शादी आप हां कहो या ना कहो आपके पिताजी ने सब फिक्स कर दिया तो आज से दूसरी लड़की के साथ घूमना बंद और मेरी लड़की के साथ गूमना वालों से मुझे अलर्जी है अरे सेफटी के लिए बोल रहा हूं जब तुम्हारी बलाई के लिए अलर्जी अरे अरे दमाजी का जला गया गुडिया तौन के साथ पूरी तरह से चेपकचा आज के जमाने में लड़कों का कोई पुरोसा नहीं इतने फास्त होते हैं कि कहीं तौन के लिए अगर रही हो शादी से पहले तुम्हें एक रोमांटिक टीजर दिखाने आई हूं पापी रोमांटिक टीजर वह एक चोड़ो छोड़ो ना थर्टे सिक्स ट्वेंटीफॉर थर्टे सिक्स बापी यह सब करते वह शर्म नहीं आती हम तो अनों की तो शादी ह तौने वाली है ना कमान भापी चोड़ो लगे रहो लगे रहो नहीं दादी ऐसा कुछ नहीं है मुझसे शर्माने की जरुवत नहीं है लगे रहो अरे बुढ़िया तेरी समझ में नहीं आता क्या तुम भी ना दोनों पागल हो गया है अरे जूस्तों पिकर जाओ ऐसा क्य हम जिस लड़की को ढूंड रहे हैं वो इसी गाम में है के दमाजी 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 क्या होगी अंगल सीथा कितरा पावन और पवित्र जो है वो भी खो गई है दमाजी कहा खो गई को तो मुझे से भी मैं नहीं मुझे मेरी बेटी नहीं मिल रही है घर में हर जगा ढूंडा क्या मेरी गुडिया जो है जादू की पूडिया जिसके पीछे है पूरी दुनिया हॉस्पिटल के पास जैसे मेडिकल स्टोर होता ना वो मेरे साथ बिल्कुल वैसे ही रहती थी अब बताओ ना कहा गई वो चोटी सी बच्ची है कि मुझ खोल के कुछ बोल भी नहीं सकती है सही कहां अगर मुझ खोलेगी तो अंसेंसर डायलोग ही निकले अरे चोटी गाओं में गुम गई होगी उसे वापस ला चीक है मां अरे बाबुजी देखने दीजिए यहां तो इसने एक्जिबिशन लगा सब देख रहे हैं बाहर निकलो बाफी क्या कर रहे है तो चलो यहांसे आइए आइए अंदर आइए आज आईए आपी ने फोन किया था ना यहां आए बैठिए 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 देखो बेटा इस गाओं में पुलिस की नहीं दूरा बाबु का न्याय चलता है और तुम्हें उसी घर की लड़की चाहिए बहुत मुश्किल है मेरी बात सुनो वापस चले जाओ सर आपको जितना पैसा चाहिए मिल जाएगा पर वो लड़की हमें चाहिए देखो बेटा मैं तुम्हें बातों से समझा रहा हूं अगर किसी को पता चलेगा न तो मुश्किल हो जाएगी यहां से चले जाओ तो भी जिन्दार होगे चलो चलो निकलो एक गिलास पानी मिलेगा हाँ लेक्या आता हूं लो पीओ बेटा आपने ऐसा क्यों किया भाई हम इस गाओं में है ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए हमें समझाने चला था हलो ए सुनो सुनो ओय हलो सुनो तो हमेशा इतने इनर्जेटिक रहते हो आज स्कूल जाने वाले बच्ची जैसे डल क्यों लग रहे हो उसने क्या किया देखा न मैंने क्या पूरे गाव ने देखा तुम्हारी होने वाली वाइफ है न वो ऐसी बुरी बाते नहीं करते उससे शादी होई तो बॉड़ी गड़ बन जाओंगा घरवाले उसके लिए टाइम देख रहे हैं लेकिन मैं उसमें बाउम देख रहा हूं घरवालों को समझा है लेकिन समझते ही नहीं तो आगी क्या करना चाहते हो सबसे पहले तो यह शादी रुखवानी है इस मामले में तो मैंने पीएश्जी कर रखी है ऐसे क्रिजी प्रॉब्लम्स को तुम्हें इसी ली सॉल्व कर सकती हूं ऐसा क्या कोई आइडिया तो बताओ ना आइडिया ना वेट ओके आइडिया आगी अच किया आइडिया उस लड़की का बॉइफります ऐसा चाहे दो वह घर के लिए रूफ जितना जरूरी होता न में इतना ही इसा बातों के लिए प्रूफ जरूरी होता है जआने दो तो पिर तुम किसी लड़की से शादी रुख जाएगी ब्रिलियां इडि लेकिन मुझे इमेडियेटली ऐसी लड़की कहां से मिलेगी मिल गई कौन है वो तुम हो तुम हो इसे इमद की मुझे लब गुलाओं तुम एक दिन मेरी लिए लबर की आक्टिंग नहीं कर सकती और कि कि अपके कि अजरी फिससे लाइट अज्क्ति लिए अरेंज्मेंट किसके लिए अरेंज्मेंट नहीं तेरा और गोडिया का एंगेजमेंट curva बबभी मेरे साथ बेग मिनिट बाहर चलोगे प्लीज पापी थे खमें बभी, बभी भागो मात बभी एक मिनिट दूगीगा क्या हुआ ये यहां खेल रही है काव्या काव्या एक मिनिट इधर हुआ ऩो शाहुं। एक मिनिट सरा आओटिंग मैंटा।ν एकर मुलुकुल है इसा करनों, बिल्कुल वाईसा हिु वह देख रही है? वह धखु हुए हम ऐसा च्शनाओ एकर कहना फिलुकुल एकर करेंगे ऑन मुलो тест तॉनाओ reuse yeah गई नहीं वही रुकिया I love you Kavya पापा ये कर रहे हैं इकरार ये कैसा है हम पे वार गुडिया दामाज जी हमारे लाइक नहीं है चल चल निकल यहां से नहीं होगी यह शादी बिल्कुल नहीं होगी वह चली गई क्या चली गई येस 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 बाइसाब जब आपने फोन किया तो मुझे बहुत खुशी हुई और मैं फॉरण चला आया इन दोनों की शादी हो जाएगी ये सोच के मैं आया था लेकिन मेरी सोच के धज्जिया उड़ गई है आपका बेटा किसी और लड़की से प्यार करता है बाइसाब देखो भाई साब हमारे सपनों को तोड़ने गवाद कैसे मासुमों की तरह खड़ा हुआ हमारे शहर में मेरी बेटी को छोड़कर जब ये किसी दूसी लड़की के साथ ना चाता ना मैं तब ही समझ गया था लेकिन हकीकत का पता मुझी यहां निगवाद चली गया कि ये लवर्स हैं क्या रे छोटे ये बात तुने पहले बता दी होती तो इस बेवकूफ को जा बुलाते ही नहीं ना मैं आपको बेवकूफ दिखता हूं आपने इतनी बड़ी बात सब के सामने कह दिए कि अब मेरा इस घर में रुकना दुश्वार हो जाएगा मैं नहीं रुक स आपका लड़का रोमांस करते करते बहुत दूर तक जा चुका है अगर आपने इसकी शादी जल्दी नहीं करवाई ना तो शादी से पहले बहुत कुछ हो जाएगा आप इसकी जल्दी शादी करवा दीजिए गौड ब्लेस यू भाई साहब पापा मुझे बापी चाहिए मुझे भी ताज महल को खरीदना है और चानद पर गोल्फ खेलना है ऐसा हो सकता है क्या वैसे ही तुझे ये बाप्पी भी नहीं मिल सकता है बेटा बस बस ये क्या अपने बेटे पे गुसा करके क्या फाइदा गुसा न करू तो और क्या करूं इसने जो किया है उससे खुश हो जाओ अरे आज कल लड़का लड़की का प्यार करना गलत नहीं है बेटा पर मुझे नहीं बताया वो गलत है उसने डर के मारे नहीं बताया होगा लेकिन ये लड़की तो मुझे बहुत पसंद आई, उस modern गुडिया से तो ये लड़की सौ गुनाच्छी है, मुझे तो ये महालक्षमी का रूप लगती है, हाँ सुन सुन, वो यहीं आ रही है, उसके परिवार के बारे में पूछ, आओ बेटी आओ, बैठो तुम रुको बहु, मैं पहले स्वीट खिलाओंगी, ये लो, शर्माओ मत बेटी, हराम से खाओ, आउंकल, आपको जब से देखा है, मनने इस बात दबा कर रखी थी, बोल दू, आपना छोटे के पापा नहीं लगते, बड़े भाई लगते हैं, अच्छा हुआ, तुमने छो मामी डाडी बच्पन में ही गुजर गए, मुझे बड़े प्यार से मेरे भाईया भाबी नहीं पाला है, तुम हमारे घर में आई हो, तुम्हारे भाईया जानते हैं, वो जानते हैं, वो पहले नहीं जानते थे, लेकिन अब जानते हैं, तुम्हारे भाईया काम क्या करते ह पुलिस डिपार्टमेंट में एसी पी है पुलिस आज तक पुलिस वाले इस गाउं में नहीं आए अब वो सिधे हमारे घर में आएंगे क्या काव्या काव्या उसे पसंद आएगा आओ बैठो बेटी क्या हो आँटी यह कंगन हमारे परिवार की पुष्टेनी निशानी है इसे तुम रखो अच्छा लेकिन यह अप मुझे के दे रही है हमारे घर की बहु को ऐसे जेवर देना हमारी परंपरा है मेरी सासुमा ने मुझे दिया था मैं तुम्हें दे रही हूँ रख लो बेटी हमारे घर की दुलहन बन रही हो इसलिए तौफा ले लो बेटी इससे अपना छोटे बहुत पसंद आ गया है दोनों की शादी चल्दी करवा देंगे हम बिल्कुल बिल्कुल शादी होते ही हमारे भी जम्मेदारी खतम हो जाएगी कंगन देकर शादी की बात कर रहे हैं हमारे बारे में उन्होंने गलत सोच लिया अपनी लाइफ में वापस नहीं आऊँगी यह सब उस पेवकुफ की वज़े से हुआ है उसने मुझे चीट किया है कैसे भी करके इस गाउं से निकल जाओं मैं निकला हो गड़ी लेके एक मोड आया मैं उत्ते दिल छोड आया अब ये बस भी नहीं आ रही इसे क्या हुआ यह यहां पर क्या कर रही है कर रही हो यह बैग लेकर कहा रही हो तुम्हारे चोटे ने मुझे लवल की आक्टिंग करने को कहा और उसकी जान बचाने के लिए मैंने आक्टिंग भी कर ली अब उसकी घरवाले मुझे बहु बनाना चाहते हैं इसलिए मैं भाग रही हूं रुपो लुको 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 तुमा चाना के यां से चली जाओगी तो बापी अपने बाप के सामने पहना आगा यहां रहोंगी तो मैं पहने अग्याओजिए मत जाओगी il अब यह पकड़ अंकल जी हलो अरे बापी तेरी पतंग तो गुल हो गई वह लड़की तुसे प्यार नहीं करती तुम्हें किस ने बताया उस लड़की नहीं बताया वह गाउँ छोड़कर भाग रही है जब वह यहां से चली जाएगी तो तेरे बाप को पता चलेगा फिर त करनी पड़ेगी अगर तुझे बचना है तो जल्दी से उसे रोक ले तुम हमें दोखा देने चला था अब तेरे बाप को पता चलेगा और तेरी बैंट बजेगी कर तक काव्या एक मार्ण वेड़े चला कर देखो कका जोश्ययद चलवक जटा प्लीज है तो भी हैंट रुक तो है पर शुutet कावेज में नई भसाने में प्लेसे तो आंप नुखelf़ए कि आतए तोम यह तो बोल्बात क्या हुआ कावया ऐसे क्यों रियाक्ट कर रही है मेरे घरवाले शादी करवाना चाहते थे इसलिए में महां से भागी यहां पर भी वही कहानी प्लीज कावया मैं बहुत पूरी तरह फज जाओंगा मेरे लिए जो भी किया उसके लिए थैंक्स लेकिन इसके आगे कुछ नही पापा को कैसे संभालू बहुत बढ़िया लगता है सच में पंक्चर हो गया है यह रूप कहां जा रही है यह पाग रही है रूप जा तुझे अ था नहीं है तुझे तुझे और च pragmatic कि एक्क कि एक्षों नहीं कि यह डिह ख़िया है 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 प्रूप् घुए आप कोई spraw एलोगाओ कर दोगा अगाओ अईुए टुए आप कर दो दो एलोगाओ कि अऑयात चुए आप ए ए ए झाव एर कवया मेरी बात सुनों एक मिनट सब्सक्राइब चानल इदरा छोड़ो कुछी चोड़ो रहना वागले आप छोड़ो वात बात भागले आप छोड़ो तुने पहली बार इस पर हाथ उटाया था तभी मैं समझ किया था कि तु पुलिस वाला नहीं है बोल कौन है तू बताता हूं बता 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 कौन है तू बोल बोल कि वाल कौन है यां कुए भुल बताता बोलना पतातू मुझा तूलेगा पाविया अब इस सिच्वेशन में तुम्हारा जाना सही नहीं है फिलाल तो मेरे घर चलो तुम्हें सेफली में घर पहुचा किया होगा चलो अच्छory हुचा किया रखत in चला वोट के लिए पैसे दो नहीं सुने तो उन्हें वार्निंग दो चाहे कुछ भी हो जाए मुझे हर हाल में ये एलेक्शन जीतना है लड़की हाथ से निकल गई ऐसे कैसे निकल गई उसका एक बॉयफ्रेंड है भाई दिखने में तो सीधा लगता है लेकिन बहुत टेड़ी खीर है मैंने लड़की लाने के लिए कहा और तू किसी और की बढ़ाई कर रहा है मैं अगर पहले जैसा घुंडा ही होता तो मेरे भाई को मारने वाले उस एसीपी को मैं कब का खत्म कर चुका होता मैं एमेले बनने के लिए इस बार एलेक्शन में खड़ा होने वाला हूँ इसलिए मैं नहीं चाहता था कि मेरा नाम कहीं भी उचले तो मैंने तुम्हें बेजा मैं उसकी पहन को पकड़ कर उस एसीपी को मारना चाहता हूँ वो लड़की मुझे चाहिए वो लड़की मुझे चाहिए काव्या आखिर है का तू दो दिन में आने वाली थी और आज कितने दिन होगे शादी करने का फैसला कर लिया है मैंने ये क्या कह रही है शादी के नाम से तो भागती थी और तू कह रही कि तुझे शादी करनी है ए सुन तेरी तब्यत ठीक है ना मैं तो बहुत खुश हूँ आच्चली मुझे खुश रखा है मुझसे बहुत प्यार करता है मुझे हसाता है अगर जरूरत पड़े तो जान भी दी सकता है अखिर है कौन वो अरे और कौन वही लड़का जिसना तुझे भगाया था वही है ना हाँ वही आज के जमाने में लड़के फेस्बुक पे लड़कियों को ढूंडते रहते हैं स्य हम अ長 flight क्राव सफ़िएए आने में प्यार में लड़के। Lakshmi? Lakshmi? पापा आपसे कुछ बात करनी है तुमसे अभी बात नहीं कर सकता मैं पंचायत में जा रहा हूँ लौट कर बात करता हूँ नहीं पापा अभी बात करनी है मैंने आपसे छूट कहा पापा मैं काव्या से कोई प्यार व्यार नहीं करता उस गुडिया से शादी करना पसंद नहीं था इसलिए ये सब ड्रामा किया मुझे माफ करतो पपा पाया प्लीज भैया इसमें इसकी कोई गलती नहीं है हाँ बेटा मैंने पहले इस लड़के को गलत समझा था इसने ही मुझे फोन पर सब कुछ बताया तुम्हें ले जाने के लिए मुझे बापी नहीं यहां बुलाया इसलिए मैं यहां पहुच पाया काव्या तुम्हारे भाई को मैंने सब बता दिया है अब से यह तुम्हारी मंजूरी के बगर कोई भी रिष्टा नहीं लाएंगे तुम खोश नहीं हो गाउं के लोगों को जब आपकी तारीफ करते हुए सुना तो मुझे लगा कि वो लोग को जादा ही बोल रहे हैं लेकिन आपको और आपके बेटे को देखने के बाद पता चला कि वो लोग बहुत कम बोलते हैं मेरे बहन को अपनी बेटी के जैसा संभालने के लिए आपका शुक्रिया चलो चलते हैं भाईया सरा दो मिनट देंगे ओके काविया मैं कार के पास वेट कर रहा हूं तुम बात करके आजाओ बेटी काविया मुझे आज तक ममी डाडी कैसे होते हैं यह पता नहीं था लेकिन अगर होते तो आप लोगों जैसे ही होते मैं चलती हुआ जब भी मौका मेले हमसे मिले ज़रूर आना चाहती हुआ दादी नहीं हुआ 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 तुमसे मैं तुमसे मैं कुछ कहना चाहती हूं वहां तुम्हार भाई बेट कर रहा हैं चलो हुआ बाए बहुत बहुत शुक्रिया बापी जब हैदराबाद आओगे तो घर पर ज़रूर आना ठीक है मैं चलता हूँ चलो ठीक है बापी बाए अरे वह फिल्म बड़ी अच्छी थी यार यार ही रोई ने बहुत ही बस्त का उख आप नमस्कार भाई साब मन महान सिंग जब पीम ते तब यह गय थे और मोधी जी के पीम बनने पर वापस आएं इतने दिनों से नहीं देखा तो सोचा एसीप ने एंकाउंटर कर दिया होग आपस क्यों है शादी करना चाहता हूं यार वैसे लड़की कौन है एसीप की बहन से इतना शौक्की हो गया पहले फ्रेंडशिप तक नहीं थी अब लवर का रिलेशन कैसे हो गया अगर तुने एसीप की बहन से शादी की ना तो तेरा आधार काट तेरा राशन काट तेरा सब को जला के तेरी जिम्दगी का एंड करके डश सर्टिफिकेट पकड़ा देगा तुझे किसी टीचर की या किसी रॉक्टर की बेटी से शादी कर ले उसमें रिस्क नहीं होता है इसक किया है तो रिस्क तो हो गाई रिस्क तुझे नहीं हम लोगों को है असल में सब्सक् सब्सक्राइब करें कि यह पुलिस वाले और इतने सारे लोग यहां क्या कर रहे हैं ऐसा लग रहा है यहां पर किसी की शादी हो रही है पुलिस के कुद्दे भी है यह बंधू ऐसी अहलात में मंदर नहीं जा सकते इस वक्त में गेट से ज्यादा पीछे का गेट अच्छा काव्या सच बता तु बापी की बात भूल नहीं पा रही है ना मगर वो तुम्हें कपका भूल चुका है नहीं तो वो एटलिस तुम्हें एक बार कॉल तो करता ना तु शादी के लिए तैयार हो जा काव्या अब जाकर मैं याद आई हूं आई लव यू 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 मेरे भाईया ये शादी कराए बिना नहीं मानेंगे मानने तक मैं नहीं छोड़ूंगा लव यू काव्या है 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 पहले मेरी बात सुन लीजिए मैं और काव्या एक दूसरे से प्यार करता है और यह यह बात बताने के लिए हैं तेरी इतनी हिम्मत मेरे ही घर में आकर मेरी बहन से तु प्यार काई धार कर ला है नहीं सर मेरी बात सुनिये तो सही मुझे तुम पर पहले सेहीं डाउड था Monsieur Ugh उसी दिन तुम्हें माझ देना चाहिए था लेकिन तुमने कहा कि मेरी बहुन के साथ , तुम्हें कोई रिष्टा नहीं इसलिए तुम्हें छोड़ दिया प्लीज भईया प्लीज अगली बार फिर तुमने अगर प्यार का बखवास किया या इस घर के आसपास कहीं में नजर आया तो मैं तेरा एंकाउंटर करके ही नहीं दोगा तो आज कर लोग अपना समाज छोड़ कर आरे समाज पर भरोसा करते हैं और जिनके पास फ्रेंड्स हो एक्जामें फिल हो सकते हैं पर लव में कभी नहीं बखवास बनकर सॉल्यूशन बता सिंपल लड़की को उठा लेते हैं अपने अपनी गन लोट किये वह शायद वाश्रूम भी नहीं जाता होगा इसलिए इस डील को कोई और डील करेगा कौन है वो के के किनेट क्रेश बि की कि अज़ए अज़े आइए अज़े अज़े आइए अज़े आइए इस तो हैल्मेट में जला हूँ आम लेट लग रहा है तुझे सब्रोसा है एकिटनाइप करेश सब्सक्राइब करेश करें तो टीश्यू पेपर की तरह लगता है अपने आइसु क्या समालेगा यह अज के बिसकी शादी उसके प्यार के बरबादी विस्की पीने से तुमें किक मिलती है और रिस्क लेने से मुझे किक मिलती है मैडम का फोटो वाटसएप करो ओनलाइन ट्रांसर करो लड़की ओन टाइम तुम्हारे पास होगी आपका प्लान क्या है बताइए मेट्रो रेल बना रहा हूँ जो प्लान बता हूँ स्पॉर्ट पे प्लान बनाता हूँ लड़की तुम्हें मिल जाएगी उसके बाद सुपर क्रेश आई लव यू आदे घंडे में आपका पेमेंट आनलाइन तोचा दूंगा तु घवरामत भाई तिरा किस क्रिश के हाथ में है वो लड़की का मैटर हैंडल कर लेगा तू टेंशर मत ले चाल पाई वह बोई जीपी अपनी बेंड की शादी करवा रहा है शादी करवा कि अमेरीका बेज देगा उसे वापस लानने के लिए हमारे पास वीजा पास पोर्ट मी नहीं है ये तू क्या बोल रहा है उस लडडकी की शादी नहीं होनी चाहिए उस लड़की को मंदप से उठ पाला जाओ अलो मेडम कैसी है आप बढ़ी है बढ़ी है थैंक यू ए रुग जाओ रे तुम्हार पास पास है के आंदा जाने के बैंड बजाने वालों के पास पास कहां से होगा साब आज़ा ठीक है जाओ मैंने तुझे पहले भी कहीं देखा है स्काइ में मून हाथ में फोन वैसे मैं भी नज़र आई जाता हूं पता नहीं क्यों तुम्हें बैंड बाला नहीं लगता है सच बता एक्जैक्टली बिफोर आवाज मुजिक डिरेक्टर कनुमलिक ने मेरा मुजिक चुराया फिर मैं यह बैंड बजाने माला बन गया है तो बैंड की आवाज कमने होनी चाहिए थेखना सब लोग तुमारी तारीफ ही करें कंफर्म तारीफ करेंगे बजाने तो दीजिए कोने भी तू तेरा बैज हमसे मैच नहीं कर रहा अरे मैं तुम लोगों की गैंग में नया शामिल तुम लोग इस तरफ जाओ मैं दूसरी तरफ जाता हूँ चलो चलो आजकल किड्नेप की बिजनस में कॉंपटीशन बढ़ गया है पहले इन सबको यहां से अटाना होगा है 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 इधार आओ इधार आओ आजवाँ क्या कर रहे हो अंदर बहुत शारी लड़किया है सब एक से बढ़कर एक है तुम लोगों को में अग्या इस यह एक पुलिस आले नहीं है पुलिस आले बात क्या है उदर बैंट बजाने वाले कितना बैंट बिहाइव कर रहे हैं लड़कियों को खिड़की से जाग रहे हैं मुझे तो शर्माती है आप में से दुलहन कौन है मैं हूँ आपको लेने के लिए बापी ने भेजा है तुम्हें क्यू बेजा तो क्या तुम्हें सचमुझ का क्रिश चाहिए था चलो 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 एक मिना किटनेप करने से पहले क्लोरोफॉर्म से उल्हां देता हूं सब्रत नहीं है मैं अल्ड़ेडी तैयार हूं इसे कहा लेकर जा रहे हो हैं साइड़ी था जाए ईस्था तुम्हें एस यहीं है चलो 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 यार फिर भी नहीं किया था ओफ-लाइन कैसे होता है अने में हो सकता है कभी लेट हो जाओ लेकिन आता जरूर लेकिन दिमाग से शार्फ हो सब्सक्राइब कर दिया है अभी सर्वर डाउन है दिखे का दिया है अब लुक चोड़ो एक दम चेक करते रहे ना किया कर रहे हो अरे अजय मालया की छठी अवलादो मुझे दोखा दे रहा हूँ 5,000,000 ओके ना है स्टाफ और ओफिस को मेंटेंड करना है ना डील ओके हम है मेरी बेहन कहां है यह बैंड वाले की ड्रेस में तुह आया था ना वहाँ शादी में कैसे पुलिस वाले हो उस समय अपना काम कर नहीं पाया पहचानने से क्या फाइदा बता दे कि मेरी बेहन कहा है वरना मैं तुछ मार दूंगा इसको उसको और इसको भी सब को बना चुका हूं तुम मारोगे और मैं देखता रहूंगा क्या दुनिया मेरी पहन कहा है अपकी बहन को बापी अपने गाउं लेकर गया है चलो उसके बास अब जो लोग मुझे मार रहे थे उस टाइम पे तुम लोग क्यों नहीं आए आपका ही टाइम खराब है तुम लोग का टाइम सही है मेरा टाइम खराब है अब ही बताता हूं किसका रहा है अब है यहां क्रिश कौन है यह बाए वह लड़की कहा है रहे क्या मलहासन की बेटी शुदीहासन या फिर रजनी कांथ की बेटी सौन्मरया उसकी बेहन रहे जिसे तुने किड्नेप करके लाया था वे सिपी की बहन वो लड़की डील खतम होती ही मैं डेटा भी डिलीट करदेता हूं आप तो बता दे वो लड़की कहा है उस लड़की की डिलेवरी उसके लवर को दे लिं उसके लेकर अपने गां गया है ऐसा क्या से चलो रह cancell самой कि तुम नों का टाइम सही है मेरा टाह방 है यही नास्त यह 1 बमस्त यह ब दो दियोग असने मी फंस काम के नियो पूर अब पूर पूरा किया पूर अपने दादा पर गया था अब इस खुब तूरत परी से शादी कर रहा है जल्दी चलो महुट निकल जाएगा इसे जल्दी से तयार करके ले आओ आ बंडी जी दुलन को लेकर आ रहे हैं चलो अच्छा उठाले आउसे कौन है रहत हो मेरे ही गाव में आकर मेरी होने वाली महुट को ले जाने के कोशिश कर रहा है आप इशारा करो मालिक गाव के देवी मा के मंदिर में कसम से बली चड़ा देंगे तुमने देख लिया मैंने मूँ फेर लिया तो यह गाव वाले तुम्हें मिक्ति में मिला देंगे गाव में आने से पहले ही मैं जान गया था कि तेरी ताकत क्या है और तुझ में कितनी हिम्मत है इसलिए मैं पूरे प्लानिंग के साथ आया हूं मैं तेरी कमजोरी अच्छी तरह जानता हूं अब तु यह बता तुझे वो लड़की चाहिए या गाव वालों की जिंदगी तु पूरे गाव के लोगों को मारने की बात कर रहा है इस गाव के सिर्फ एक आद्वी को मार कर दिखा दो एक को? कौन है वो आदमी? छोटे! यह तो कोई मासूम सा बच्चा लगता है तुम चाहते हो यह मुझसे लड़े? यह बच्चा मेरा बेटा है जोटे दिखा देसे कि हमारे गाव की मिट्टी में कितनी ताकत है मुझसे हो मुझसे हो प्रुक्चार प्रुक्चार माज़ प्रुक्चार कर दो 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 कर है अर्चा आज़ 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 प्याहि वफ खूहारब और अवार। हुण हabytesे सकाल ह्काल впропrzyकि Après हुथ-ब खुछ कि अन्हें प्योंसा उढ प्यूजब नकाइट प्यूकर कि अ कि अ talking है चलो ले जाओ इसे मेरी बेहन के खातिर जो अपनी जान को खत्रे में डाल सकता है वो उससे कितना प्यार करता होगा तुम काविया के लिए बिल्कुल सही लड़के हो है पंडी जी आई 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 है भूर्ट निकला जा रहा है अराम से हमारा रिष्टा थोड़ी तूट गया है अगर आप मुझे न्योता देते तो मैं शादी में इनके लिए बहुत महिंगी किफ लेकर आता पर आप तो भूली गए अरे राजा तू यह क्या कर रहा है तू भी शादी अटेंड कर रहा है तू इन्हें जानता नहीं भाई साब यह मेरे रिष्टदार है मतलब बापी हमारे ही परिवार का बच्चा है यह पूरे गाउं का बच्चा है अधा कर दो कर दिवार को जाया आता ये अड़àiता ये वीयाघ